अर्विंद केजरिवाल जी ने कहा था कि देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के दोस्त उनके दोस्त की कंपनी में लगा हुआ लाखों करोण का काला धन दरसल देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पैसा है उसी दिन मैंने अर्विन जी से कह दिया था अर्विन जी अगला नमबर अब आपका होगा तमस्कार में हम अदासिफ और आप देख रहे हैं नेक्स नाई नियोज एडी और सी बी आई के चकरवियों में फसे मनीस सोधिया के लिए सबसे बड़ी खबर कोट से आ रही है कोट निसाफ शब्दों में कह दिया है कि ये मामला गंभीर है ये मामला बहुत गंभीर है और उसके बाद अब तो दोनों के दोनों जो है पूरी तरीके से मामले को फासाते हुए नजर आ रहे है ज़र आसा सुन ले चुए कि जब वो जेल गए थे तब संजय सींग क्या कह रहे थे मोधी सरकार को लेकर इडी सीबियाई को लेकर और कैसे उसका इस्तेमाल मोधी सरकार कर लिए उस चीच को लेकर ज़र आप बारीज से सुनिए समझे और समझेगा कि दरसल 2024 के पीछ का पीछे का खेल क्या है ज़र गोर से देखी वीडियो इडिया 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 सभी पत्रकार बंदूओं को नमस्कार जिस दिन दिल्ली की विधान सभा में दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केजरिवाल जी ने कहा था कि देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के दोस्त उनके दोस्त की कंपनी में लगा हुआ लाखों करोण का काला धन दरसल देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का पैसा है उसी दिन मैंने अर्विंद जी से कह दिया था अर्विंद जी अगला नंबर अब आपका होगा ये लोग सारी जतन करेंडे प्रधान मंत्री के भरस्टाचार को दबाने के लिए क्योंकि अर्विंजी ने सिलसलेवार तरीके से बहुती कन्विंसिंग तरीके से एक एक चीज परत दर परत करके दिल्ली की विधान सभा में देश को ये समझाने का प्रयास किया था कि ये जो सारा भरस्टाचार का लाखों करोन का काला धन मोदी जी के दोस्त की कंपनी में लगा है ये मोदी जी का पैसा है ये मोदी जी के भरस्टाचार का पैसा है लाखों करोन और उसे दिन से दिल्ली के मुख्य मंत्री के खिलाफ अर्विन जी के खिलाफ मोधी जी ने ये साजिस रचना शुरू कर दिया और आज CBI का संबन आ गया केजरिवाल को CBI का संबन भेज रहे हैं मैं आपको बताना चाहता हूं प्रधान मंत्री जी आपकी सरकार और आप सर से लेके पाउं तक भ्रस्टाचार में डूबे हुए हैं और अर्विन्द केजरिवाल जी की लडाई ये CBI का संबन भेजने से र रुकेगी नहीं देश के सामने आपके काले कारनामों को उजागर करने का काम अर्विन्द जी ने जिसकी सुरुवात दिल्ली की विधान सबा से की है वो जारी रहेगी रुकेगी नहीं पूरे देश में वो अभियान जारी रहेगा सोला तारीक को अर्विन्द केजरिवाल को गरिफ्तार करने की अर्विन्द केजरिवाल को जेल में डालने की अर्विन्द केजरिवाल के खिलाफ ये बड़ी कारवाई करने की जो साजिस सापने रची है इस साजिस से, इस कारवाई से, इस अभियान से अर्विंद केजरिवाल की आवाज रुकने वाली नहीं है ये देश के एक एक घर में आवाज पहुँचेगी ये देश के एक एक गाँ में आवाज पहुँचेगी एक एक गली महले में आवाज पहुँचेगी कि आपने लाखो करोड रुपए का काला धन अपने दोस्त की कंपनी में लगाया है और मिलकर भरस्टाचार किया है इसलिए ये आम आदमी पार्टी है ये अर्विंद केजरिवाल है जिस अर्विंद केजरिवाल ने पूरे देश को एक सिछा का मौडल दिया स्वास्त का मौडल दिया बिजली पानी का मौडल दिया दिल्ली की जनता के लिए दिन रात परिश्रम किया काम किया देश के लोगों के लिए अपने इंकम टैक्स के कमिस्नर की नौकरी को लात बार के देश और समाज की सेवा करने का संकल्प लेके आगे बढ़े वो अरविंद केजृवाल है जिनों न तेरा दिन का अंसन रखकर भ्रस्ताचार के खिलाफ लड़ाई लड़ने का काम किया तो आपकी इस एक नोटिस से अरविंद केजृवाल की लड़ाई भ्रस्ताचार के खिलाफ उनकी मोहिम रुकने वाली नहीं है आपके दोस्त के साथ मिलकर जो आपने लाखो करोण का घोटाला किया है उस घोटाले की कहानी तो अब पूरे देश को बताना जरूरी है देश के हर गाओं हर घर हर मोहले में पहुचाना जरूरी है तो मैं सिर्फ यही कहना चाह रहा हूँ कि यह जो एक प्रयास किया गया दिल्ली की विधान सभा में अर्विंद केजरिवाल जी के भासर के बाद यह नोटिस से धमकाने का जो प्रयास किया गया है यह गिरिफतारी की जो साजी स्रची गई है इस से ना अर्विंद केजरिवाल ना आम आदमी पार्टी ना आम आदमी पार्टी का एक भी नेता ना एक भी कार्करता ना जुकने वाले हैं ना डरने वाले हैं केजरिवाल जी पहले भी आपसे लड़ते रहे हैं आगे भी लड़ते रहेंगे आपके कोई प्रस नहों आप पूछ सकते हैं ये तमाम लड़ाईयां ये संगर्स केजरिवाल के उपर तो बहुत सारी मुसीवते आई समय समय पे आई बहुत कारवाईयां हुई इनके खिलाव कभी सीविय का छापा दफ्तर पे मार दिया कभी मंत्रियों को गृफतार किया कभी विदाइकों को गृफतार किया ना दिली की जनता का काम रोका ना भ्रस्त अचार के खिलाफ लड़ाई रोकी और लड़ाई ज़ारी रहे हैց देखें ऐसा है कि नोटिस अभी मिली है और सोला तारीक को अर्विंद केज्रिवाल जी जाएंगे लेकिन मैंने जैसाब को कहा कि भरस्टा चार के खिलाफ उनकी लड़ाई नरेंद्र मोदी जी ने जो महा घोटाला किया है अपने दोस्त की कमपनी में लाखो करोड रुपए का ताला धन लगाके उस लड़ाई को कोई अब रोक नहीं पाएगा ये चाहे जितनी नोटिस की धमकी गिरिपतारी की धमकी चाहे जो कुछ भी कर ले लेकिन अब देश के सामने इस महाभरस्ट सरकार के महाभरस्ट प्रदान मंत्री का सच बताने की मुहिम जारी रहेगा मोदी के दोस्त की कंपनी में मोदी का लाखों करोन का काला धन यही तो बोला था दिल्ली की विधान सबा में अर्विन जी ने और उसी दिन मैंने कह दिया था अर्विन जी यह आपने जो सच उजागर किया है यह सच बरदास्त नहीं कर पाएंगे प्रदान मंत्री जी यह सच उनको बरदास्त नहीं होगा मैंने तो पिछले तीन दिनों से बताया किस तरीके से एडी की पूरी जूटी कारवाई चल रही है आज अर्विन केजरिवाल को नोटिस आगया तो क्यों आया कि कि बहुत सारी चीजे परत दर परत करके उन्होंने विधान समा में जो भासर दिया था उसमें समझाया था बताया था कि सारा का सारा काला धन नरिंद्र मोदी का पैसा है नरिंद्र मोदी का मोदी की दोस्त की कंपनी में लगा हुआ लाखों करोण का काला धन ये किसी और का नहीं है नरिंद्र मोदी का पैसा है नरिंद्र मोदी का अपनी राजनितिक सत्ता को बचाया रखने के लिए अपनी आर्थिक सत्ता भी नरेंद्र मोदी जी ने खड़ी किये तो यही मामला है और क्या मामला है देखा अपने साफ शब्दों में उन्होंने समझा है कि अडानी का मसला हो तब तो अब जास नहीं करेंगे मोदी जी के मंतरी या उनके नेता जब भरस्टा चार करेंगे करप्शन तब तो वो नहीं कर पाते वहां तो उनकी आँख नहीं खुलती ADCY वहां नहीं जा पाते लेकिन विपक्ष को आज परिशान करने के लिए विपक्ष को कमजोर करने के लिए तोड़ने के लिए लोगतंतर के हत्या करने के लिए यह तमाम चीज़े कर रहे हैं कि आप में दम है कि कम से कम जाच करवा लेंगे कि अमोदी सरकार आप अपने पाठी ओ भरे परे जो नेता है उनका करवा लेंगे यह तमाम सवाल वो उठा रहे है झाल झाल